Hello my dear student, welcome to channel SIMS official. और मैं इस चैनल पर लेकर आती रहती हूँ आपके लिए बहुत सारी स्टोरियाँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो प्यारे बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज की यह स्टोरी। बच्चों, आज की स्टोरी का नाम है जय और बाजीगर। बच्चों, यह कहानी जय नाम के एक छोटे से बच्चे की है। जय उस दिन सुबह स्कूल के लिए देर से निकला था। उसकी मम्मी उसे दरवाजे तक छोड़ने के लिए आई थी। ये बच्चों देखिए, उसकी मम्मी उसको दरवाजे तक थो छोड़ने के लिए आई थी। उसके कंधों पर बैग था और उसकी माँ बोली कि रास्ते में अगर देर हो जाए तो जल्दी जल्दी ही स्कूल जाना बेटा, देर मत करना। उसकी मम्मी ने उसे पाँच रुपए भी दिए थे। उसने अपनी मम्मा को thank you बोला और जल्दी जल्दी स्कूल जाने के लिए चल पड़ा। बच्चों, अभी वह थोड़ी ही दूरी पर पहुंचा था कि उसे सड़क के किनारे तमाशे दिखाने वाला ढोल की जानी पहचानी आवाज़ सुनाई देती है। बच्चों, जय को तमाशे देखने का बहुत शौक था, इसलिए वह स्कूल जाना भूलकर उसी की ओर चल दिया, जहां से ढोल की आवाज़ आ रही थी। थोड़ी देर बाद वह उसी गली में आ पहुँचे पहुँचा है जहां तमाशे वाले अपना खेल दिखा रहे थे। वहां पर बहुत सारे लोगों की भीड़ जमा थी। जय भी उसी भीड़ में शामिल हो गया। जय जब वहां पर पहुंचा तो एक छोटी सी लड़की वहां पर करतब दिखा रही थी, तमाशा दिखा रही थी। उसके बाद एक लड़का खेल दिखाने आया। वह जैसे उम्र में बड़ा था, उसके हाथ में लोहे का एक छोटा सा घेरा था। उस लड़के ने वह घेरा सभी को दिखाया। इसके बाद उसे उसने अपना सर निकाला उसमें से, फिर कंधे से निकालता, कभी पैरों से बाहर निकालता। यह खेल देखकर जय का तो आश्चर्य का ठिकाना ही नहीं रहा। अब जय खूब ज़्यादा खुश होने लगा। ये देखिए बच्चों, ताली बजा के खूब हंसने लगा। काश मैं भी यही करतब दिखा सकता, वह अपने मन में सोचने लगा। खूब खुश हो रहा था।
उसके बाद बहुत सारे डॉगी आए, उनके पीठ के ऊपर बंदर बैठे हुए थे और वह गोला बनाकर, घेरा बनाकर खेल रहे थे। ये देखिए बच्चों, डॉगी के ऊपर बैठे हुए हैं मंकी, ये बैठे हुए थे और खूब ज़्यादा खेल कर रहे थे। यह उस तमाशे का आखिरी अंतिम गेम था। बच्चों, जब ये गेम ख़त्म हो जाता है तब जय को होश आता है, अरे मैं तो स्कूल जाने में लेट हो गया। अब वह बहुत जल्दी जल्दी भागने लगा, हाँ मैं लेट हो गया। जैसा कि उसने अपने मन में सोचा था कि स्कूल में पढ़ाई शुरू हो गई होगी, जब वह वहाँ पर पहुँचा तो जो उसका फर्स्ट पीरियड था वो निकल चुका था प्यारे बच्चों। अब वह अपने मन में सोचने लगा कि वह अपने टीचर से क्या कहेगा, क्यों कि वह क्यों लेट आया है। तो वो अपने मन में सोचने लगा कि अपने टीचर से यह कह दूंगा कि मम्मी ने मेरा नाश्ता लेट बनाया था। इस तरह से वो अपने मन में सोच रहा था। या फिर उसके पापा ने उसे किसी ज़रूरी काम से कहीं भेज दिया सा था। कभी कभी वो यह भी सोच रहा था। इस तरह से वो बहुत सारे बहाने ढूंढ रहा था जिससे कि वह क्लास में अपने टीचर से डांट खाने से बच सके। अब देखिए प्यारे बच्चों, उसके टीचर उससे पूछते हैं क्लास में कि बताओ तुम क्यों लेट हुए। अब वह अपने टीचर को खेल तमाशे की बात सारी बताने लगा और जो उसके टीचर थे वो उसकी बात को ध्यान से सुनने लगे। जब उसने अपने टीचर को सारी बात सच सच बता दी तब उसके टीचर ने उससे कहा, जिस समय बेटा तुम्हें कक्षा में होना चाहिए था उस समय तुम सड़क पर तमाशा देख रहे थे। आ, ऐसे तमाशे जो होते हैं तुम्हारा समय और बच्चों का भविष्य बर्बाद कर देते हैं, आ, जो कि इस तरह के खेलों से जुड़े हुए होते हैं। इन्हें बच्चों का को तमाशा दिखाने की बजाय स्कूल में तुम्हें पढ़ना चाहिए। तुम्हारे माता पिता ने बहुत प्यार से तुम्हें स्कूल भेजते हैं और तुम उनका पैसा बर्बाद करते हो। मैं तुम्हें सज़ा देना चाहता था, लेकिन तुमने मुझे सब कुछ सच सच बता दिया है, इसीलिए मैं तुमसे बस इतना ही कहूँगा कि आगे से इस बात का ध्यान रखना।
और हाँ, इस बात का भी ध्यान रखना कि जानवरों के खेल का कभी आनंद मत उठाओ। हमें जानवरों की आज़ादी छीनकर उन्हें दुख तकलीफ पहुंचाने का कोई भी अधिकार नहीं है। इतना कहकर जब टीचर वहाँ से चले जाते हैं तब उसकी सांस में सांस आती है, क्योंकि बच्चों वह अपने टीचर को सबको सच सच बता देता है। अब वह यह बात मन में ठान लेता है, सोच लेता है कि कोई भी मुसीबत जब पड़े तो हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। अब उसने ये निश्चय कर लिया, प्रण कर लिया कि भविष्य में किसी भी चीज़ का आकर्षण उसे स्कूल जाने से नहीं रोक सकेगा। तो प्यारे बच्चों, वह अब रोज़ जल्दी से स्कूल जाने लगा, अपनी मम्मी पापा का कहना मानने लगा और हंसी खुशी रहने लगा। प्यारे बच्चों, तो इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है?
बच्चों, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है, सच बोलना हर तरह से फ़ायदेमंद रहता है। तो बच्चों, अगर ये आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और कमेंट्स करना ना भूलें। Bye bye.